कि जब आप बौने लोगों के बारे में और बौने लोगों को बड़ा बनाते हैं और छोटे लोग सत्ता पे काबिस हो जाते हैं इंस्ट्यूशन पे काबिस हो जाते हैं तो छोटे लोगों की तस्वीरे देख देकर आपका बच्चा भी छोटा बनने की कोशिश करता है और हमारे देश में तो बहादुरों को कायरता के साथ इतिहास ने दफनाया समाज ने दफनाया और समाज ने उन बहादुरों को जिनकी बहादुरी का किसा किसी से छुपा नहीं था उसको बताने में बड़े शर्मा शर्मा के बताया ये बात अलग है कि सत्तर साल में सत्ता बदली तो सत्ता बदलने से कुछ लोगों को लगा कि हम भी अपनी बात कह सकते हैं ये बात अलग है कि उससे पहले कोई मन की बात नहीं कह रहा था वो भी इसी बार भी मन की बात करता है उससे हुआ क्या कि सुबाश चंदर बोस के साथ क्या हुआ ये पूरे देश को पता चल गया सावर करकर के साथ क्या हो रहा है पूरे देश को पता चल गया और कौन लोग थे जिन्होंने एक डॉकुमेंट पे साइन किये थे और भारत के आर्काईव में रखा हुआ था कि सुवास चंदर बोस इस वार क्रिमनल जिन्दा या मुर्दा जब भी पकड़े जाएंगे उस वक्त की बिटिश सरकार ये बात अलगे कि वो चले गए उनके हवाले होगा इस डॉकुमेंट को इस देश में किस ने चुपाया और किस मकसद चुपाया और कौन लोग थे जिन्नों ने ये जगन अपरात किया ऐसे ही एक बहादुर है हमारी समस्या ये है कि जो हमारे दिलों का हीरो है वो किताब में नहीं है और जो किताब में पढ़ाया जा रहा है वो हमारे दिलों में नहीं है हमारी संकट ये है सरकार कुछ चाहती है समाज कुछ चाहता है समाज का हीरो कोई और है सरकार का हीरो कोई और है लिहाजा 21 अक्टूबर 1943 को सुभाज चंदर बोस ने भारत की आजादी की गोष्णा की मोयान जो नॉइ नौर्थ-ीस के अंदर जगे है वहां से लेके पूरा नौर्थीस उनके कबजे में था बंगाल के अख़बार पढ़िये जाकर के बंगाल में और सत्तर साल का जीवन कोई किसी भी देश के इतिहास में एक लम्हे के बराबर होता है उन अख़बारों में जाके पढ़िये के सुबास चंद बोस ने जब इस आजादी की घोशना की तो बंगाल में बंगाली लोग अपने घरों के बार जो भी कुछ उनके पास हत्यार था उसे लेके सुबास चंद बोस का इंतजार कर रहे थे कि वो जब आगे बढ़ेंगे तो उनके साथ हम चलेंगे 21 अक्टूबर को उस घोशना के बाद इस देश में करंसी भी जारी की और बैंक भी जारी हुआ और दुनिया के ग्यारा देशों ने जिसमें USSR जैसा देश शामिल है उन्होंने उस सरकार को मानिता दी लेकिन शेडियंदर कहीं और नहीं आपके घर में हो रहा था कुछ लोगों को ट्रांसफर ओफ पावर से ट्रांसफर होकर के डीम से पीम बनना था इसलिए उन्होंने तमाम समझोते किये तो जो आदमी 43 के अंदर पूरे लाव लशकर के साथ देश की आजादी की घोशना करता है 47 आते आते वो किस कॉंस्प्रेसी का शिकार हुआ ये देश को पता करने में 70 साल लग गए और जिस शक्स को आपने भेजा उसने कम से कम सुना तो हमारी तो कोई बात ही नहीं सुन रहा था हमको तो राइट विंगर कहा जाता था जबकि राइट विंगर से कहीं दूर दूर तक हमारा कोई लेना देना नहीं था लेकिन बड़ी खामोशी से सुना दहर के साथ सुना तहम्मल के साथ सुना और सुनने के बास इस नतीजे पे पहुँचा कि दुनिया बर से जितने डॉकुमेंट इखटे किये हैं वो बिल्कुल सही है और जब सही बात पता चल गई तो करेज देखिए ये करेज आपने दिया है देश ने दिया है ये ताकत आपने दी है आप ये मत मानिये कि आपने 23 मई का रिजल्ट देने के बाद आपने बहुत बड़ा काम कर दिया है हर दिन ये एहसास कराना होगा कि देश तुमारे साथ है जो साथ नहीं है वो उटके चले गए जो साथ नहीं है उनके बारे में कोई घलत फेमी नहीं ता मैं जो साथ है वो अपने साथ होने का परचे दें उसने पूरी बात को माना और 21 अक्टूबर को भारत के लाल के ले पे दुबारा जाके जھंडा पहराया उन्होंने सुबास चंद भोस की उस खुआश को पूरा किया जो उन्होंने शौकत मलिक से कहा था कि आपको जंडा पहराना है और एक घटना का जिकर इसलिए क्योंकि आप गुजराती है प्राइम मिनिस्टर हाउस से जब वो शक्स निकला और लाल के लिए तक जा रहा था इस बीच में उन्होंने एक ट्विट किया वो ट्विट सारवजिनिक था उस ट्विट में क्या लिखा था मैं ये बात इसलिए नहीं कह रहा कि वो कोई ट्विट बताना मेरी कोई मेरे लिए बड़ा इंपोर्टन्ट है इंपोर्टन्ट ये है कि देश का प्रधान मंतरी चार साल तक सत्ता पे बैठता है सब कुछ होने के बाद जरा समझे कि जो लोग इस देश में दुश्मन है उनकी ताकत कितनी गहरी है उनकी जड़े कितनी गहरी है उन्होंने अपने ट्विट में कहा कि मैं जंडा फैराने जा रहा हूं लेकिन मुझे मालूम है लोग मेरे बाल नौच लेंगे ये उनका ट्विट था प्राइम निस्टर अगर ये समझ सकता है और ये कह सकता है कितने खत्रे होंगे कि इस घटना के बाद देश में क्या बवाल होगा तो मेरी और आपकी क्या उकाद है लेकिन इसके बावजूद भी वो गए लगातार पूरी टीम जीडी बक्षी करनल आरस सिंग सुशील पंडित गौरव आरिया ललित अंबरदार हम सब ने कहा हम पीछे नहीं हटेंगे चाहें कुछ हो जाए उसी दिन प्रधान मंत्री ने जंडा भी फैराया और देश के एक बड़े इतिहासकार को बोला के कहा कि मुझे 23 जनवरी जिस दिन सुबाश चंद बोश का जनम दिन होता है मुझे इसी लाल किले के अंदर दुनिया का सबसे बहतरीन सुबाश चंद बोश का म्यूजियम चाहिए